हे गाइस, कैसे हो आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जो थोड़ा सा अंडररेटेड है मेरे ही तरह। आज हम लोग बात करने वाले हैं selecting the right font combination या selecting the perfect font combination for your design. अब बहुत लोग इसको इतना ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि फॉन्ट्स क्या है, हम लोग अपने आप से ब्राउज कर लेंगे, हमारे पास हज़ारों फॉन्ट्स है, उसमें देख लेंगे कि कौन सा फॉन्ट अच्छा लग रहा है और फिर उसे रैंडमली यूज़ कर लेंगे। बट ऐसा नहीं होता है। आप जितने भी अच्छे डिज़ाइनर हो, आपकी कलर कॉम्बिनेशन छप्पड़ फाड़ हो, बट अगर आपका फॉन्ट कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है ना तो आपका डिज़ाइन संडास ही लगेगा। तो हमें अपने डिज़ाइन को भाई संडास नहीं बनाना है, हमें अपने डिज़ाइन को लेके जाना है एक लेवल ऊपर। और एक लेवल ऊपर लेके जाने के लिए राइट फॉन्ट सिलेक्ट करना या राइट फॉन्ट कॉम्बिनेशन यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब मैंने पिछले सात आठ सालों में मैंने जितना भी अपना टाइम स्पेंड किया है डिज़ाइनिंग करते हुए, मैंने काफ़ी सारे गलत फॉन्ट्स यूज़ किए थे, काफ़ी सारे गलत डिज़ाइन मिस्टेक से मुझे सीखने मिला और उन डिज़ाइन मिस्टेक से सीखने के बाद मैंने अपनी एक लिस्ट बनाई है। परफेक्ट, परफेक्ट तो नहीं कह सकते बट बहुत ही अच्छे font combinations की, और मैं आपके साथ वो आज शेयर करूंगा। तो आप चाहो तो ये सेम एग्जैक्ट फॉन्ट्स आपके नेक्स्ट डिज़ाइन में आप यूज़ कर सकते हो और आप अपने डिज़ाइन को लेके जा सकते हो एक लेवल ऊपर। ओके, बहुत बार हो गया। एनीवे, सो इसको थोड़ा सा समझने के लिए मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ स्क्रीन पर। तो जैसे कि आप देख सकते हो इस इमेज में दोनों ही इमेजेस में सेम डिज़ाइन है। वेल, डिज़ाइन तो ज़्यादा कुछ नहीं है बट टेक्स्ट जो है वो सेम है, that is you will always be mine. But दोनों ही डिज़ाइन एक अलग वाइब्स क्रिएट कर रही है। वो इसीलिए क्योंकि आप देख सकते हो कि दोनों ही डिज़ाइन में किस तरीके से फॉन्ट जो है वो एक अलग वाइब क्रिएट करते हैं। तो इसीलिए फॉन्ट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके डिज़ाइंस में। मैं इससे जितना भी बार बोलूँ कि फॉन्ट्स इंपॉर्टेंट है, फॉन्ट इंपॉर्टेंट है, मैं जस्टिफाई नहीं कर सकता कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल फॉन्ट्स प्ले करते हैं, क्योंकि आप फॉन्ट्स को ना सिर्फ एक टेक्स्ट डिस्प्ले करने के लिए but as a design element भी यूज़ कर सकते हैं। अब ये डिज़ाइन एलिमेंट को यूज़ करने की बात मैंने अपने पिछले जो मैंने ट्यूटोरियल डाला था सोशल मीडिया पोस्ट डिज़ाइन के ऊपर, उसमें आप देख सकते हो कि किस तरीके से हमने फॉन्ट्स को एक डिज़ाइन एलिमेंट की जैसे यूज़ किया था। एक बहुत ही प्रोफेशनल लुकिंग स्पोर्ट्स poster हमने उस टेक्निक को यूज़ करके बनाया था। तो अगर आप चाहो तो मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके उसे देख सकते हो। तो इसी के साथ चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपके साथ शेयर करूंगा मेरे BEST FONT COMBINATIONS. तो जो सबसे पहला फॉन्ट कॉम्बिनेशन है मेरे पास आपके लिए वो है ये बेबस न्यू और मॉन्टेसराट। ये दोनों ही फॉन्ट ऐसे फॉन्ट हैं जो मैं सालों से यूज़ कर रहा हूँ। ये फॉन्ट के साथ आप कभी गलत नहीं जा सकते क्योंकि ये फॉन्ट का जो बैलेंस है वो कुछ इस तरीके से है। जैसे बेबस जो फॉन्ट है इसको आप टाइटल या एज अ प्राइमरी फॉन्ट आप यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारा हो गया प्राइमरी फॉन्ट और ये हो गया हमारा सेकेंडरी फॉन्ट। तो बेबस जो होगा वो एक टाइटल होगा और जो मॉन्टेसराट होगा वो एक डिस्क्रिप्शन या जो भी आपकी सब टैगलाइन या टैगलाइन होगी उसमें आप मॉन्टेसराट को यूज़ करोगे। अब ऑब्वियसली इन फॉन्ट्स के अलग-अलग वेट्स आते हैं, बट ये वेट्स और ये फॉन्ट कॉम्बिनेशन के साथ आपका डिज़ाइन बहुत अच्छा डेफिनेटली लगेगा, क्योंकि जो बेबस फॉन्ट है ये वर्टिकली एक रेक्टेंगल है और जो मॉन्टेसराट है इसकी जो फॉन्ट है वो स्क्वायर फॉन्ट है। तो दोनों का बैलेंस जो है वो बहुत ही अच्छा जाता है एक दूसरे के साथ, तो आप इससे यूज़ कर सकते हो, आप कभी गलत नहीं जाओगे इन दोनों ही फॉन्ट्स के साथ। तो नेक्स्ट जो फॉन्ट कॉम्बिनेशन है वो है ये Anton and Open Sans. Anton जैसे कि आपको देख रहा है काफ़ी जाड़ा हट्टा कट्टा फॉन्ट है और ओपन सैंस एक बहुत ही एलिगेंट, बहुत ही बैलेंस्ड फॉन्ट है। तो ये दोनों फॉन्ट्स का कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा रहता है अगर आप कोई ऐसा डिज़ाइन बना रहे हो जिसमें आपको फोकस पुल करना है, जो अटेंशन है किसी भी व्यूअर, व्यूअर का उसे ग्रैब करना है अपने टाइटल की तरफ, तो एंटन को आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा दिखता है। और अगेन ये हो गया हमारा प्राइमरी फॉन्ट और ये हो गया हमारा सेकेंडरी फॉन्ट। जो थर्ड फॉन्ट कॉम्बिनेशन है मेरे पास आपके लिए वो है एकॉर्डिन एंड ऑसफुल। ऑसफुल मैं बहुत टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, एकॉर्डिन मैंने अभी रिसेंटली यूज़ करना स्टार्ट किया है, बट अगेन ये बहुत ही अच्छा और बैलेंस फॉन्ट है, काइंड ऑफ एंटन की तरह है बट एंटन की तरह नहीं भी है, क्योंकि जो स्पेसिंग है हर एक अल्फ़ाबेट की एक दूसरे के साथ आप देख सकते हो काफ़ी बैलेंस्ड है। और ऑसफुल तो अच्छा है ही, इसका जो लाइट वेट है, इन दोनों का फॉन्ट कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। जो नेक्स्ट फॉन्ट कॉम्बिनेशन है वो है Alpha Slab and Roboto. Roboto एक ऐसा फॉन्ट है जो यूआई डिज़ाइन में बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है और सालों से यूआई डिज़ाइनर्स इस फॉन्ट को अपने यूआई डिज़ाइन में इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसकी रीडेबिलिटी जो है वो बहुत अच्छी है। आप इस फॉन्ट को कितना भी छोटा कर लो फिर भी ये बहुत ही अच्छा दिखेगा, बहुत ही रीडेबल दिखेगा। और अल-, अल्फा स्लैब को आप यूज़ कर सकते हो जैसे फैशन poster हो गया या कोई फन लुकिंग poster के लिए भी हो गया जहाँ पे बहुत सारे कलर्स यूज़ हो रहे हैं, तो वहाँ पे भी आप इस फॉन्ट को यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट जो फॉन्ट है वो है लूसी रोज और लाटो, और देख के ही आपको समझ में आ गया होगा इसकी वाइब कैसी है। इसकी वाइब है जो फैशन पोस्टर्स और जो प्रीमियमनेस जो एक रहती है वो क्रिएट करती है। तो इन दोनों ही फॉन्ट का कॉम्बिनेशन एक दूसरे के साथ बहुत ही अच्छे से जाता है। आप लाटो की जगह कोई और भी, अ, फॉन्ट यूज़ कर सकते हो, बट मैंने लाटो इसलिए लिया है क्योंकि मुझे पसंद है, बट लूसी रोज ऑब्वियसली एक बहुत ही प्रीमियम लुक देता है। जो नेक्स्ट फॉन्ट है वो है मॉन्टेसराट एंड ऑटोग्राफी। अब जैसे कि आप देख सकते हो मॉन्टेसराट एक बहुत ही वर्सेटाइल फॉन्ट है। इसका मतलब कि आप इसे एज अ डिस्क्रिप्शन या तो एज अ टाइटल भी यूज़ कर सकते हो, बट अगर आप इसे टाइटल के लिए यूज़ कर रहे हो तो मेक श्योर कि आप फुल कैप्स में यूज़ करो, हर एक अल्फ़ाबेट कैपिटल हो तो ये काफ़ी अच्छा दिखेगा। और फिर ऑटोग्राफी को एज अ सब फॉन्ट या एज अ सेकेंडरी फॉन्ट आप यूज़ कर सकते हो। इन दोनों का फॉन्ट कॉम्बिनेशन, इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। और फाइनली मेरे पास लास्ट जो फॉन्ट कॉम्बिनेशन है वो है Playfair and Nexa. Nexa one of my most favourite font है क्योंकि ये बहुत ही elegant at the same time बहुत ही अच्छा और क्लियर फॉन्ट है। अगेन इसकी रीडेबिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है और प्ले फेयर एक बहुत ही वर्सेटाइल फॉन्ट है, इसे काफ़ी सारे अलग अलग डिज़ाइन में आप यूज़ कर सकते हो। ज़्यादातर ये फॉन्ट मैगजीन्स में यूज़ होता है, बट आजकल आप इसे कई सारी जगह पे यूज़ कर सकते हो। अब ऑब्वियसली मैंने यहाँ पर सिर्फ सात फॉन्ट कॉम्बिनेशन की लिस्ट आपके साथ शेयर की है, बट मैंने इस लिस्ट को जितना हो सके छोटा किया है क्योंकि अगर आप फॉन्ट में घुसने जाओ तो फॉन्ट लाखों हज़ारों है। अब जितने फॉन्ट आपके पास हो आपको कम ही लगेंगे।
बट मैंने इसको इसलिए शॉर्ट रखा है क्योंकि मैंने हर टाइप के अलग अलग फॉन्ट्स इसमें कवर किए हैं। तो आई होप आप लोगों को इससे हेल्प मिलेगी। अगेन मैंने इस फॉन्ट की पूरी जो जिप फाइल है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो। So that is wrap guys. I hope आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। और अच्छा लगा तो यार लाइक जरूर करना इस वीडियो को। एम करते हैं वन थाउजेंड लाइक्स के लिए, बड़ा एम नहीं है, प्लीज़ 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 कर देना ताकि यूट्यूब इस वीडियो को जल्द जितना हो सके उतना शेयर करे और हम उतने ही जल्दी ग्रो हो। तो यस, ये थे मेरे font combination. I hope again आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लो, मैंने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। और मैं फिर आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक take care and always stay raw, stay creative, peace out.